हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग? सो गाइस, वीडियो में हम प्रीवियस 32 इयर्स के NEET एंड AIPMT में जो क्वेश्चन Amines के लिए पूछे गए हैं वो करेंगे, और ये सीरीज में ये Part1 है, तो दो तीन पार्ट में ये मैं चैप्टर कंप्लीट कर पाऊंगा गाइस। ओके, सो स्टार्ट करते हैं। The correct order of the basic strength of methyl substituted amines in aqueous solution is. Now देखिए गाइज, मैंने हालांकि Basicity of Amines पे एक वीडियो डाली हुई है, आप चाहें तो लिंक में Description में उसका लिंक मिल जाएगा, उसे देख सकते हैं। सो, इसमें मैंने आपको ये बताया था कि जब भी आपके primary, secondary, tertiary and ammonia में बेसिसिटी को कंपेयर करते हैं तो उसमें दो केसेस बनते हैं। एक तो बनता है गैसियस मीडियम में और दूसरा बनता है जो कि इस क्वेश्चन में भी दिया गया है एक्वस मीडियम में। Okay guys, now gaseous medium में एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड आंसर रहता है क्या कि टर्शरी की बेसिसिटी सबसे ज्यादा, then secondary, then primary amine, then ammonia. लेकिन जब आप एक्वस मीडियम में आते हैं तो एक्वस मीडियम में ये थोड़ा सा डिफरेंट हो जाता है, मतलब जो टर्शरी है वो कूद कर इधर आ जाता है, यानी सेकेंडरी सबसे ज्यादा basic, then primary, then tertiary and then ammonia. Reason क्या रहते हैं एक्वस में ये डिफरेंस क्यों आता है, ये आप उस वीडियो में देखेंगे, मैंने बहुत अच्छी से डिस्क्राइब किया हुआ है। ओके, सो बेसिकली इसमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग का थोड़ा सा कंसेप्ट रहता है, आप देखेंगे तो समझ में आ जाएगा। इसमें तो बेसिकली प्लस आई इफेक्ट का ही रोल रहता है और कुछ नहीं। ओके, सो इसके अकॉर्डिंग जो आपका आंसर है वो क्या है, बी, क्योंकि एक्वस मीडियम में पूछा था, क्योंकि ये सेकेंडरी है, right, this is primary amine and this is tertiary. Ammonia का इसमें पूछा नहीं गया था। ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The amine that reacts with Hinsberg's reagent to give an alkali insoluble product is. Now guys देखिए, हिंसबर्ग रिएजेंट बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएजेंट है। सो बेसिकली ये इसका नाम क्या है, बेंजीन सल्फोनाइल क्लोराइड। ओके, और इसका जो स्ट्रक्चर रहता है वो कुछ ऐसा होगा। Okay, benzene sulfonyl chloride. So basically इसको आप क्या बोलते हैं, Hinsberg reagent. Okay, now Hinsberg reagent के से रिएक्शन कराने के बाद जो हमारा प्रोडक्ट बनता है उसमें अगर हम एल्कली सॉल्यूशन डाल देते हैं, अभी मैं आपको बताऊंगा, तो हम basically primary, secondary and tertiary amines में डिफ्रेंशिएट कर पाते हैं कि हमारा कोई गिवन कोई कंपाउंड है, फॉर एग्जांपल आपको कोई टेस्ट ट्यूब में है और मुझे ये पता है कि इसमें कोई सा अमाइन है, लेकिन मुझे ये नहीं पता कि इसमें प्राइमरी अमाइन है, सेकेंडरी अमाइन है या टर्शियरी अमाइन है। तो इस तरह से मैं पहले इसको हिंसबर्ग्स रिएजेंट्स के साथ रिएक्शन कराऊंगा, उसके बाद बेस्ड ऑन देयर रिएक्शन, उसके बाद मैं उसकी किसी एल्कली के साथ रिएक्शन कराता हूं, एल्कली जैसे KOH, या NaOH, ये दोनों बहुत ही कॉमन एल्कलीज हैं। इसके बाद अगर मेरा जो प्रोडक्ट सॉल्युबल बन जाता है या नहीं बनता, बेस्ड ऑन this assumption हम अपना काम कर सकते हैं। अभी मैं आपको थोड़ा सा समझाऊंगा कि क्या रहता है। पहले जिन स्टूडेंट्स को ये नहीं पता कि primary, secondary and tertiary amine किसे कहते हैं, मेरा पहले क्वेश्चन में भी ये हुआ था। तो बेसिकली गाइज जैसे नाइट्रोजन है आपका, इसमें we know कि तीन वैलेंसी रहती है, ये N सिर्फ एक कार्बन से जुड़ा है और बाकी के हाइड्रोजन से, तो ये बोलते हैं प्राइमरी अमाइन। अगर यहीं पे ये मेरा नाइट्रोजन ये दो कार्बन से जुड़ा हो और सिर्फ एक हाइड्रोजन से, तो secondary amine based on this number of carbons. और अगर तीनों की तीनों वैलेंसी पे कार्बन है, यानी तीन कार्बन, तो मतलब थ्री डिग्री या टर्शियरी अमाइन। समझ में आपको? तो फॉर एग्जांपल ये क्या हो गया, C H three N H two, ये C H three N H, ये सी एच थ्री। तो समझ गए होंगे I guess आप कि मैं क्या कहना चाह रहा था। तो बेसिकली गाइज आपको मैं थोड़ा सा और आइडिया दे दूं, अगर आपको मैकेनिज्म नहीं देखनी है। देखिए primary, secondary and tertiary amine का मैंने कहा ये टेस्ट है। तो जब प्राइमरी अमीन की आप हिंसबर्ग रिएजेंट के साथ रिएक्शन कराते हैं, ओके, तो जो मेरा प्रोडक्ट बनता है, ठीक है, उसमें अगर आप KOH डाल दें, कोई एल्कली डाल दें, इस प्रोडक्ट, ये प्रोडक्ट मेरा सोल्यूबल बन जाता है, यानी घुल जाता है मेरा KOH solution में। यहीं पे जब मैं सेकेंडरी कार्बन, अ, जो, अ, अमाइन है, इस जब को हिंसबर्ग रिएजेंट यानी सल्फोनाइल क्लोराइड की बात हो रही है गाइस, ये इसके साथ मैं जब रिएक्शन कराता हूं तो मेरा जो प्रोडक्ट बनता है इसमें अगर मैं KOH या कोई एल्कली जैसे NaOH डालता हूं तो मेरा प्रोडक्ट नॉन सॉल्युबल रहता है, कोई फर्क नहीं पड़ता मेरे रिएजेंट पे इस KOH के डालने का। समझ में आया? तो प्राइमरी या सेकेंडरी में मैं बेस्ड ऑन this कि मेरा KOH डालने पे या प्रोडक्ट सॉल्युबल है या इनसॉल्युबल ही रहा या कोई फर्क नहीं पड़ा, तो मैं प्राइमरी या सेकेंडरी में डिफ्रेंशिएट कर सकता हूँ। Now tertiary में क्या अंतर आता है, जब इसमें आप हिंसबर्ग रिएजेंट डालते हैं तो बेसिकली इसमें कोई भी रिएक्शन नहीं होती। समझ में आपको गाइस? सो ये प्राइमरी सेकेंडरी टर्शियरी है, ये इस हिसाब से मेरे डिस्टिंग्विश हो जाते हैं। सो, अगर मैं फिलहाल इस बात को दिमाग में रखते हुए क्वेश्चन को सोल्व करूं तो मैं ये देखता हूं पूछा क्या है इसमें कि the amine that reacts with Hinsberg reagent, okay, to give an alkali insoluble product, यानी सेकेंडरी अमाइन की मेरी बात की गई है इसमें। अब मुझे जस्ट ये देखना है कि इस प्रोडक्ट में या इन ऑप्शंस में मेरा सेकेंडरी अमाइन कौन सा है। अगर आप गौर से देखें, जो पहला जो मेरा ऑप्शन है इसमें नाइट्रोजन है, ये दो कार्बन से जुड़ा है, एक हाइड्रोजन से, राइट। तो ये मेरा सेकेंडरी अमाइन है and this is, this should be my answer. लगे हाथ बाकी के ऑप्शन भी देख लेते हैं। ये नाइट्रोजन तीन कार्बन से जुड़ा है, सो इसका मतलब ये टर्शियरी अमाइन हुआ, तो यानी ये हिंसबर्ग रिएजेंट के साथ ही रिएक्शन नहीं करेगा, ये NH2 दिख रहा है आपको सिर्फ एक कार्बन से है, तो यानी प्राइमरी अमाइन है, तो ये एल्कली सोल्यूबल प्रोडक्ट देगा ना कि इनसोल्यूबल, तो इस वजह से ये भी गलत हो गया। एंड सिमिलरली जैसा ये भी प्राइमरी अमाइन है तो इसलिए ये भी एल्कली सोल्यूबल प्रोडक्ट देगा ना कि इनसोल्यूबल। समझ में आपको गाइस? नाउ अगर मैं इसकी मैकेनिज्म थोड़ी सी देखना चाहूं, थोड़ा शॉर्ट में देखेंगे गाइस। ओके, सो पहला देखता हूं मैं प्राइमरी अमाइन में क्या फर्क रहता है, थोड़ा जल्दी जल्दी देखेंगे आपको इसमें इसकी जो मैकेनिज्म है वो टफ भी नहीं है। तो for example C two H five N H two एक मेरा अमाइन हुआ, एन पे मेरा लोन पेयर रहता है। नाउ मैंने इसकी C six H five S double O double O C L यानी सल्फोनाइल क्लोराइड से मैंने इसकी रिएक्शन कराई। नाउ ये लोन पेयर क्या करेगा, ये क्योंकि डेल पॉजिटिव चार्ज है इस पे, क्योंकि इस टाइप से राइट, जो ऑक्सीजन है दोनों सल्फर से ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो इलेक्ट्रॉन क्लाउड को अपनी तरफ खींच लेते हैं, जिसकी वजह से ये पॉजिटिव चार्ज यहाँ क्रिएट हो जाता है। एक और भी है जो क्लोरीन भी वो अच्छा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है, तो ये भी अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन क्लाउड को थोड़ा खींच जाता है, तो डेल पॉजिटिव यहाँ पे काफी अच्छा है। तो नाइट्रोजन ये यहाँ पे अटैक करता है और ये जो क्लोराइड है Cl नेगेटिव ये निकल जाएगा। ओके, सो कुल मिलाकर मैं ये देखता हूं कि C two H five N H two positive आ जाएगा और यहाँ पर S double bond O double bond O C six H five ये वाला इधर आ गया। अब मैं क्या करता हूं, सिंपली ये जो प्रोटॉन है प्रोटॉन निकल जाता है, वी नो दिस. सो यहाँ पे simple C two H five N H S double bond O double bond O C six H five ये रह जाता है। अब देखिए गाइज, ये आपका जो बना वो वो प्रोडक्ट है कि जब मैंने किसी हिंसबर्ग रिएजेंट के साथ रिएक्शन करा के प्रोडक्ट बना, जो मैं उसकी एच आर के साथ रिएक्शन करके जो प्रोडक्ट बना की बात कर रहा था, ये हिंसबर्ग रिएजेंट है, ये बना। ठीक है, समझ में आपको गाइस। नाउ मैंने कहा था कि किसी एल्कली में डालने के बाद ये सोल्यूबल हो जाता है, यानी एल्कली डाला, NaOH डाल लो आप, KOH डाल लो आप, ये कॉमन एल्कलीज रहती हैं, ज्यादातर यही यूज करते हैं। तो अब NaOH क्या होगा, देखिए ये बेस है, OH नेगेटिव इनमें एक्टिव स्पीसी है, ये बेस की तरह बिहेव करती है। नाउ NH में ये H एसिडिक H है, राइट, तो ये इसको फैच कर लेता है। ये कैसे पता लगा आपको, अगर नहीं आइडिया है तो NH, OH, SH and triple bond CH कहीं भी दिखे आपको, तो जो ये हाइड्रोजन्स हैं these are very highly acidic H, because जो नाइट्रोजन ऑक्सीजन सल्फर है इनका अच्छा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है, जिसकी वजह से ये बॉन्ड भी वीक हो जाता है। और ट्रिपल बॉन्ड सी में जो परसेंटेज एस कैरेक्टर है वो बहुत ज़्यादा है, 50%, तो इस वजह से जो इलेक्ट्रॉन को खींचने की पावर है वो sp हाइब्रिडाइज्ड कार्बन में ज़्यादा होती है, इस वजह से ये ट्रिपल बॉन्ड सी एच में ये एच ज़्यादा एसिडिक है। आई होप आपको समझ में आएगा, ये बहुत सारी वीडियो में मैं आपको बता चुका हूं, अगर आप मेरी वीडियो देखते हैं तो। ये जब H निकाल लेता है ना गाइस, तो देखिए ये सोल्यूबल क्यों बनता है, ये H निकाल लेगा तो यहाँ पे नेगेटिव Right, S double bond O double bond O C six H five, और जो ये नेगेटिव है यहाँ एन ए पॉजिटिव वाला चार्ज आ जाएगा, क्योंकि यह क्या था N A positive O H negative है ना, या के पॉजिटिव ओ एच नेगेटिव, तो ये क्या होगा, एक एच एसिड एच निकाल के एच टू ओ में कन्वर्ट हो जाएगा, ये तो है ना, ये और ये। अब ये क्या बन जाता है, एक सोल्यूबल साल्ट बन जाता है। तो इस वजह से जो प्राइमरी मेरा कार्बन है, ये अमाइन है, ये सोल्यूबल हो जाता है because of formation of this product. अब डिफरेंस क्या आ जाता है जब मैं यहाँ पे किसी सेकेंडरी अमाइन कर लूँ, फॉर एग्जाम्पल इसी में देख लेता हूँ मैं गाइस, इस एक एच को हटा के अब मैंने यहाँ पे अगेन सी टू एच फाइव जोड़ दिया, राइट गाइस। तो वही होगा, अटैक करेगा सिंपल यहाँ पे। अब सिंपल अंतर क्या आ जाएगा, देखिए ये एक जो एच था इसको हटा के मैं यहाँ पे सी टू एच फाइव लगा दूं तो सिंपल यही, यही वाला प्रोडक्ट बन गया। समझ में आपको गाइस? नाउ अब अंतर क्या आया, ये जो प्रोटॉन निकला तो ये यहाँ पे बच गया, ठीक है, ये प्रोटॉन निकल चुका था क्योंकि भाई ये पॉजिटिवली चार्ज था ना, तो जो ये H इसने OH नेगेटिव ने निकाला था वो यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे अब बच रह गया है सी टू एच फाइव। अब क्योंकि यहाँ पे इस बेस के लिए कोई H नहीं है निकालने के लिए, इसलिए आगे कोई प्रोडक्ट नहीं बनता, या कहूँ तो जो भी प्रोडक्ट बनेगा या जू का तू एल्कली में डालेंगे तो जू का तू इस टाइप का ही हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, एल्कली इनसोल्यूबल प्रोडक्ट हो जाता है, क्योंकि कोई आयोनिक कंपाउंड नहीं बना, कोई एसिडिक H नहीं निकला। तो इसी वजह से because कोई एसिडिक H इस नाइट्रोजन पे प्रेजेंट ही नहीं है, इसी वजह से ये सेकेंडरी इनसोल्यूबल प्रोडक्ट बनता है। नाउ अगर ये टर्शरी हो तो अब उस केस में क्या होगा, देखिए टर्शरी के केस में सिंपल अगेन वही, मैं इस H को फिर से हटा दूं, यहाँ पे सी टू एच फाइव फिर लगा लूं। अब क्या होता है गाइस, देखिए वैसे तो ये काफी एक बल्की ग्रुप बन जाता है, ठीक है, तो आइडियली क्योंकि यहाँ भी एक बल्की ग्रुप है, देखिए आइडियली क्या है, ये एक रिंग है, एस डबल बॉन्ड ओ है, सी एल है, क्योंकि ये एक एस एन टू मैकेनिज्म है तो पीछे से अटैक करता है, तो ये भी बल्कि है, ये भी बल्कि साइट है, तो ये जनरली ये रिएक्शन नहीं करती, समझे। लेकिन इन, इन मतलब सम केसेस अगर ये रिएक्शन कर भी जाए तो कुछ ये इस टाइप का प्रोडक्ट बनाएगा। देखिए C six H five S double bond O यहाँ पर और N C two H five C two H five C two H five और यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज, यहाँ पे कोई H नहीं है तो क्या निकलेगा ये नॉर्मली अब होता क्या है गाइस कि जो ये बॉन्ड है ये अनस्टेबल हो जाता है और ये सिंपल ये टूट जाता है, वापस ये एक इसी प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाता है। या तो आप इस तरह से समझ लें या फिर आप कह दें क्योंकि ये बल्कि साइट है इसलिए अटैक नहीं कर पाती, इसलिए ये यहीं पे हिंसबर्ग रिएजेंट से ही कोई रिएक्शन नहीं करती। समझ में आपको गाइस क्यों है ये रीजंस प्राइमरी सेकेंडरी टर्शरी का, ये केस टर्शरी का था।
राइट। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Nitration of aniline in strong acidic medium also gives meta nitro aniline because. Now guys, ये जो क्वेश्चन है या ये जो टॉपिक पे क्वेश्चन आया है, मतलब नाइट्रेशन ऑफ एनिलिन, ये आप ये समझिए एक स्पेशल केस है नाइट्रेशन का Organic Chemistry में। इस टॉपिक पे बहुत बार क्वेश्चन रिपीट हुए हैं, ना कि सिर्फ NEET में, एम्स में, जेई में, इनफैक्ट जेई मेंस में, एडवांस में, बहुत जगह इस पे जो क्वेश्चंस हैं आए हैं बार बार। अगर आप मेरी जो प्रीवियस ईयर्स की जेई के भी देखेंगे उसमें इन पे क्वेश्चन पूछे गए, राइट। तो ये छोटा सा टॉपिक है, सिर्फ आपको पता होना चाहिए। ओके, सो देखिए गाइस, इस चीज को पूरे को समझने के लिए पहले आपको एक थोड़ा सा बैकग्राउंड आना चाहिए उन स्टूडेंट्स के लिए जिनको थोड़ा सा भी थोड़ा कम आइडिया है। देखिए नाइट्रेशन का मतलब क्या है। फॉर एग्जाम्पल अभी एनिलिन नहीं लेता मैं, अभी बेंजीन रिंग ले लेता हूँ समझाने के लिए। इसको जब मैं concentrated HNO3 and concentrated H2SO4 के साथ रिएक्शन कराता हूं तो मैं ये देखता हूं कि बेंजीन से मेरा नाइट्रोबेंजीन बन जाता है, यानी NO2 इस पे लग जाता है। नाइट्रेशन हो गया, मैं इस रिएक्शन से ये बोलूंगा। ये रिएजेंट जब भी मिलेगा आपको तो इसका मतलब ये होता है कि NO2 जुड़ना है मेरा। क्या, कैसे? देखिए बेसिकली जो ओवरऑल ये नाइट्रेशन का मैकेनिज्म है ना, ये ओवरऑल फॉलो करता है इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन को, ये इसको फॉलो करता है। तो इसमें है क्या बेसिकली, जब भी आपकी कोई रिंग होगी और आपको कोई इलेक्ट्रोफाइल होगा, यानी पॉजिटिवली चार्ज्ड कोई या जिसे इलेक्ट्रॉन चाहिए, राइट, तो ये क्या करेगा, जो H है इस पे रिंग से इसको सब्स्टिट्यूट कर देगा, मतलब इस H को हटा के खुद जाके जुड़ जाता है। समझ में आया आपको गाइस? सो ये इस केस में जो मेरा इलेक्ट्रोफाइल है वो है NO2 positive, या कहूं तो NO2 N पे इस पे पॉजिटिव है। ऑब्वियसली क्योंकि चार बॉन्ड दिख रहे हैं तो एक पॉजिटिव आना लाजमी है। नाउ देखिए जो HNO3 है इसमें नाइट्रेशन का ये NO2 positive बना क्या, अगर आपको ये भी देखना है तो जो H2SO4 है is more acidic than HNO3। तो H सबसे पहले जो H2SO4 है रिएक्शन इनिशिएट करता है HSO4 negative, एक और H दे देगा तो 2H ion plus SO4 2 negative होगा, फिलहाल ये HSO4 negative है। ये जो H ion है ये क्या करेगा, अब इसके साथ या इस पे अटैक करता है HNO3, राइट, HNO3 है, इस पे ऑक्सीजन है, ये बेसिक साइट है, ये H पे अटैक करती है, यहाँ पे HOH पॉजिटिव बन जाता है NO2, और ये जो बॉन्ड है ये ब्रेक हो जाता है क्योंकि एक अच्छा लिविंग ग्रुप है, तो यहाँ पर H2O plus NO2 positive बन जाता है, जो कि एक अच्छा इलेक्ट्रोफाइल है। इसका मतलब ये सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन यहाँ पे हो जाती है। सिंपल एक H को निकाला और यहाँ पर जोड़ दिया। इस केस में ये वाला H निकाला था, तो कंफ्यूज मत हो, समझ में आपको गाइस मैं क्या कह रहा हूँ। नाउ इस जो नाइट्रेशन ऑफ एनिलिन की हम बात करते हैं हमेशा, ये एक स्पेशल केस है, इसी के केस में आएगा हमेशा।
नॉर्मली इसका सिग्निफिकेंस क्या है, तो देखिए कि अब तक तो आपने नाइट्रेशन देखा था बेंजीन का। फॉर एग्जांपल इस पे इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है जो इलेक्ट्रॉन को, जो बेसिकली रिंग को एक्टिवेट कर रहे हैं या लोन पेयर है इस पे जिस तरह से, और एक इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप होता है, पता है, यानी जो इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींच रहे हैं, इलेक्ट्रॉन जो रिंग को डीएक्टिवेट कर रहे हैं। तो इसमें जब भी कोई आपका इलेक्ट्रोफाइल जुड़ता है या इस केस में इलेक्ट्रोफाइल जुड़ता है, वो कैसे जुड़ेगा? देखिए ये बेसिकली इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप क्या है, ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग होते हैं, राइट। तो लेकिन इलेक्ट्रो विड्रॉइंग ग्रुप क्या है, बेसिकली जो मेटा डायरेक्टिंग होते हैं, मेटा डायरेक्ट मेटा पोजीशन पे ग्रुप जुड़ता है। क्यों? ये इलेक्ट्रॉन डोनेट करेंगे, अगर सारी पोजीशन को मैं हंड्रेड हंड्रेड मान लूँ इनिशियली कि इन पे बेसिक कंटेंट ये था, अब ये इलेक्ट्रॉन को पुश कर देते हैं तो इन पोजीशन पे ज़्यादा पुश करेंगे, तो यानी 120 120 मान लूँ। अगर आपको कंफ्यूजन भी हो रहा है तो लेकिन I hope आपको बेसिक चीज़ ये आती होगी कि ये इन पोजीशन पे पुश कर देता है, ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग है, ये इस पोजीशन पे डालता है। तो आइडियली जब आप इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप डालते हैं ईडीजी, तो या तो ऑर्थो पे या फिर पैरा पोजीशन पे आपका जो इलेक्ट्रोफाइल है वो जुड़ना चाहिए। एंड सिमिलरली जब इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप जुड़ता है जैसे इस केस में, तब ही इस केस में क्या होगा, मेटा प्रोडक्ट बनेगा जब ये इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप होता है। यानी अगर मैं इसमें फिनोल की बात करूं OH, तो जब भी मैं NO2 positive करूंगा यानी नाइट्रेशन, तो ये दो ही प्रोडक्ट बनाता है, या तो ऑर्थो या फिर पैरा। समझ में आपको? ये ये वाला केस हो गया क्योंकि लोन पेयर की वजह से ये इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग है, because क्योंकि oxygen lone pair plus M show करता है, ऑक्सीजन का जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होने की वजह से माइनस आई इफेक्ट शो करता है, लेकिन in this case plus M का इफेक्ट ज्यादा होता है माइनस आई से, सो ओवरऑल ये एक्टिवेटिंग है। सो इस हिसाब से जो ये वाला मैंने कंसेप्ट बताया, तो इस हिसाब से आपका जो एनिलिन है वो भी ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग होना चाहिए, because इस पे भी लोन पेयर है, ये भी नेगेटिवली इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है, तो plus M and minus I show करता है, लेकिन प्लस एम का इफेक्ट माइनस आई से ज़्यादा है, तो ओवरऑल ये डायरेक्टिंग हो गया। तो इस हिसाब से जब मैं इसका concentrated H N O three and H two S O four के साथ रिएक्शन कराता हूँ, तो आइडियली इसमें भी मेरे दो ही प्रोडक्ट बनने चाहिए, यानी ऑर्थो प्रोडक्ट और दूसरा जो मेरा प्रोडक्ट बनना चाहिए आइडियली वो बनना चाहिए अगेन पैरा प्रोडक्ट। ओके, समझ रहे हैं आपको? लेकिन गाइज प्रैक्टिकली या एक्सपेरिमेंटली ये देखा गया है कि जब आप नाइट्रेशन करते हैं एनिलिन का, तो जो ये मेरा पैरा प्रोडक्ट है ये 51% मेरा प्रोडक्ट बनता है, यानी मेरा जो ग्रुप होगा, मिक्सचर होगा, उसमें 51% NH2 है।
तो इसका मतलब ये 49% होना चाहिए बचा हुआ, लेकिन ऐसा नहीं होता। ऑर्थो प्रोडक्ट एनिलिन के केस में सिर्फ 2% होता है। इसका मतलब जो बचा हुआ 47% कंपाउंड है, ये गाइस मैं मोनोनाइट्रेशन की बात कर रहा हूँ जब मैं सिर्फ एक NO2 जोड़ रहा हूँ, दो NO2, तीन NO2 की बात नहीं कर रहा हूँ, है ना। तो अब बाकी का जो 47% है वो क्या बना, वही इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि इनफैक्ट क्योंकि ये एक एनिलिन इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप होने के बावजूद भी ये 47% मेटा प्रोडक्ट दे देता है। आपको अगर गाइस थोड़ा भी समझ में आया तो ये मैं जितना एक्सप्लेन कर रहा हूँ this is more than enough. ये मेटा जो प्रोडक्ट बना है ये 47 प्रोडक्ट बना है। अब इस केस में पूछा क्या गया है कि nitration of aniline in strong acidic medium also gives meta nitro aniline because, अब इसका रीजन बताना है। अब देखिए आपको ये तो समझ में आ गया होगा कि concentrated HNO3 and H2SO4 के साथ रिएक्शन करने के बाद मेरा NO2 positive बना था, and this is because ortho and para directing. तो यहाँ पे ऑर्थो एंड पैरा पोजीशन पे जो डेंसिटी है मेरी इलेक्ट्रॉन्स की वो बढ़ा दी, पुश कर दी, तो इस वजह से पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा नेगेटिव चार्ज पे अपना अट्रैक्ट हो जाता है। ये तो ऑर्थो एंड पैरा जो प्रोडक्ट बना उसका एक्सप्लेनेशन है ही। मेटा प्रोडक्ट में है क्या, देखिए गाइस रीजन। आमतौर पे होता क्या है गाइस, जब भी आप ये H2 जो SO4 था इनिशियली इसने जो H ion निकाला था एंड HSO4 बचाया, तो आमतौर पे तो क्या होता है कि ये H ion reaction में या जो मेरा प्रोडक्ट मेन जो रिएक्शन है जिससे मैं रिएक्शन कर रहा हूँ, जैसे इस केस में एनिलिन है या फॉर एग्जांपल फिनोल है, इनके साथ रिएक्शन नहीं करता। H2SO4 nitration में सिर्फ और सिर्फ कैटलिस्ट की तरह यूज होता है, यानी H ion की रिएक्शन HNO3 के साथ अटैक करके ये H2O and NO2 positive बना देता है, अभी बताया था आपको, ठीक है। लेकिन जब आप एनिलिन के साथ देखते हो इसमें एक काम हो जाता है, ये जो एनिलिन है, ये जो H ion है, इस NH2 के साथ रिएक्शन करके, ये बेसिकली लोन पेयर है ना इधर, ये अटैक करता है इस पे, तो ये क्या करेगा, एनिलीनियम आयन बना देता है, यानी NH3 positive. Now because ये पॉजिटिव चार्ज यहाँ आ गया, अभी क्या है, डीएक्टिवेटिंग इफेक्ट शो करना लग जाता है, यानी अब ये ओवरऑल पॉजिटिव चार्ज है तो यहाँ ऑर्थो एंड पैरा पोजीशन से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को खींच लेगा, चूस लेगा, तो ओवरऑल मेटा प्रोडक्ट पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ जाती है क्योंकि इन पे कम हो जाती है। तो इसलिए अब जब NO2 आता है, क्योंकि इस this case ये इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप की तरफ बिहेव कर रहा है, NO2 यहाँ मेटा पोजीशन पे जुड़ जाता है, ना कि ऑर्थो एंड पैरा पोजीशन पे। सो, जब इसने इसके साथ रिएक्शन कर ली तो मेटा बन जाएगा 47%, बाकी के केसेस में ये वाले प्रोडक्ट बन जाते हैं। तो दोनों तरह की रिएक्शन एक साथ हो रही होती है। सो, इसमें जो मेरा आंसर है is D.
कि in acidic medium aniline is present as anilinium ion, इसलिए मेटा प्रोडक्ट बनता है। Okay guys, so next question देखते हैं। The correct increasing order of basic strength for the following compound is. देखो गाइस, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। सबसे पहले अब ये आप देखिए तीनों को कंपेयर करना है। मैं जब भी देखता हूँ मुझे पता लग गया अमाइन है ऑब्वियसली, लेकिन मैं इनको कंपेयर कैसे करूंगा। देखिए सबसे पहले जो मैं देखता हूँ ये इन पे लोन पेयर्स हैं। अब मैं जो तीनों में कॉमन है क्योंकि उसको पहले देखने की कोशिश करता हूँ क्योंकि ये क्वेश्चन दिया गया, तो अब मैं देखूंगा कि जो ये एनिलिन वाला पार्ट है ये सब में कॉमन है। ओके, सो मेजर रोल ये कुछ प्ले नहीं कर रहा है। अब जो मेजर रोल प्ले कर रहा होगा इस क्वेश्चन में वो कौन सा प्ले कर रहा होगा, ये जो ग्रुप्स हैं NO2, CH3 और यहाँ पे कुछ भी नहीं है। अब देखिए हो क्या रहा है, NH2 plus M N minus I plus M का इफेक्ट ज्यादा है तो ओवरऑल रिंग को एक्टिवेट कर रहे हैं सब में। Okay, now NO2 is very very अच्छा, बहुत ही अच्छा इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप। ये it is one of the strongest electron withdrawing group. तो ये आप गाइज आंख बंद करके अब जहां भी NO2 दिखे ये मानो ये बहुत ही अच्छी पावर का इलेक्ट्रॉन चूसने वाला है, बहुत ही ज्यादा इलेक्ट्रॉन चूसेगा, ठीक है। तो अगर मैं, अच्छा एक बात आप मान लो कि ये जो रिंग थी तीनों की, इन सब में डिफरेंट डिफरेंट सभी रिंग में मैं ये मान लूं इसमें हंड्रेड हंड्रेड का पोटेंशियल था, नेगेटिव चार्ज पोटेंशियल या कुछ भी मान लो, ऐसे हंड्रेड मान लो, मैं समझाने के लिए बता रहा हूँ, ठीक है। अब इसने नेगेटिव चार्ज को खींच लिया बहुत ही बढ़िया तरीके से, अच्छा नेगेटिव चार्ज। तो अब मैं देखता हूँ कि नेगेटिव चार्ज खींचने के बाद कि इस रिंग में तो कुछ नहीं जुड़ा हुआ है, तो ओवरऑल हंड्रेड ही चार्ज रहा, इसमें अच्छा खींच लिया इसने, तो सपोज पचास का ही चार्ज रह गया इस रिंग में, हंड्रेड को कट के, इसमें तो उतना ही रह गया। इसमें क्या होगा, C S three plus I effect show करता है और कुछ इफेक्ट शो नहीं करता, तो ये ज्यादा तो इफेक्ट नहीं डालेगा अंदर, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत तो इफेक्ट डाल देगा। तो फॉर एग्जांपल मैं इसमें कह दूं कि चलो पांच परसेंट का इसने पोटेंशियल बढ़ा दिया था, यानी अब ये एक सौ पांच हो गया। तो अब देखें किसने ज्यादा इफेक्ट डाला, ज्यादा बेसिक इसमें क्या हो गया, ये वाला, ये छोटा सा ग्रुप था लेकिन फिर भी काम कर गया, ठीक है। तो थर्ड सबसे ज्यादा बेसिक हो गया। अब इसमें, इसमें देखेंगे ये इस पे तो कुछ भी नहीं हुआ था ना, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप जुड़ रहा था, कुछ भी नहीं, तो यानी हंड्रेड, तो ये अब क्या हो जाएगा, फर्स्ट हो जाएगा। कहेगा भैया ना मुझे किसी से मतलब था, ना देना था, ना लेने, लेना था, तब भी सेकंड आ गया। अब ये वाला क्या है, इसने अच्छा इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप किया था जिसने सारी जो इसका बेसिक स्ट्रेंथ थी सबको खींच लिया, चूस लिया, कुछ नहीं छोड़ा इस पे। तो third first and then second आपका आंसर है, यानी ऑप्शन सी। राइट गाइस, समझ में आया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following reactions is appropriate for converting acetamide to methanamine? Acetamide का फॉर्मूला क्या है, C H three C double O N H two, ये है आपका एसिटामाइड। इसको कन्वर्ट करना है मिथेनामाइन में, यानी C H three N H two, इसमें कौन सी रिएक्शन है जो कि इसमें सबसे सही रहेगी? अब देखिए पहला ही जो ऑप्शन है हॉफमैन ब्रोमाइड, बहुत ही कॉमन रिएक्शन है Amines की, यही रिएजेंट ये बेसिकली क्या है यूज होते हैं, यानी इसमें क्या होगा B R two and K O H use होता है, जो कि इस अमाइड में जो सी डबल ओ बॉन्ड है इसको हटा के simple C S three N H two ये जोड़ देते। सो मतलब क्या है, अमाइड से अमाइन में कन्वर्ट कर दिया, ये है मेरी हॉफमैन ब्रोमोमाइड रिएक्शन। तो फिलहाल मेरा ए ऑप्शन तो मेरा सही हो गया। ओके गाइस सही। अब फिर भी चलते चलते बाकी के तीनों रिएक्शन भी देख लें कि इसमें इन तीनों में होता क्या था, ताकि थोड़ा आगे भी कभी आए तो हमें भी फायदा ही रहे, तभी क्वेश्चन करने का फायदा है। जो दूसरी रिएक्शन है गाइस स्टेफन्स रिएक्शन, इसका बेसिकली जो रिएक्शन है वो क्या है, आरसीएन को यानी मेरे जो नाइट्राइल हैं इसमें S N C L two और एच सी एल के साथ जब रिएक्शन करते हैं तो आर सी एच ओ में कन्वर्ट हो जाता है। ओके सो ओवरऑल ये एक रिडक्शन की रिएक्शन है, समझ में आपको रिडक्शन है हो रहा है, तो ये आर सी एन को आर सी एच ओ में जब आप कन्वर्ट कर देते हैं तो ये इस तरह से मेरा प्रोडक्ट बन जाता है। समझ में आया, इस टाइप की रिएक्शन है और मैकेनिज्म देखेंगे आगे कभी क्वेश्चन आएगा इसमें तब। ओके, फिलहाल तो ये गलत हो गया। गैब्रियल थैलेमाइड सिंथेसिस भी एक अच्छी इंपॉर्टेंट रिएक्शन है इनफैक्ट Amines में। तो गैब्रियल थैलेमाइड सिंथेसिस में क्या है, बेसिकली हम थैलेमाइड लेते हैं। थैलेमाइड का जो आपका फॉर्मूला है वो ये है। थैलेमाइड को जब आप किसी एल्कली के साथ रिएक्शन कराते हैं के ओ एच, तो आप देखते हैं कि जो ओ एच नेगेटिव है इस एसिडिक एच को खींच लेगा। अभी बताया था एन एच पे एसिडिक एच है, तो ये देखते हैं कि इस पर एक बेसिक साइट छोड़ देता है। अब क्या होगा, गैब्रियल थैलेमाइड सिंथेसिस में ही, फिलहाल तो आपको समझ में आ गया होगा ये है नहीं, थैलेमाइड सिंथेसिस में ही किसी एल्काइल हैलाइड से रिएक्शन होगी, एस एन टू रिएक्शन कराएगा और सिंपल क्या हो जाएगा, जो ये एन है यहाँ पे ही लिख देता हूँ, इससे ये जो आर जुड़ा था वो ऐसे जुड़ जाता। समझ में आपको आई? सो ये बेसिकली थैलेमाइड से एन एल्काइल थैलेमाइड बन जाता है। Okay guys, so last option जो है डी, Carbylamine Reaction. इसमें क्या है, Carbylamine Reaction में बेसिकली आप आर एन एच टू लेते हैं, अगेन primary अमाइन की ही रिएक्शन है, ये याद रखिएगा, सिर्फ प्राइमरी अमाइन ही Carbylamine Reaction देते हैं। इसकी C H C L three and Q H के साथ जब आप रिएक्शन करते हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएजेंट है, याद रखिएगा, तो ये बेसिकली आइसोसाइनाइड में कन्वर्ट हो जाता है। इसको ये जो कोऑर्डिनेशन बॉन्ड बना ये वाला, इसके बजाय आप इसको ट्रिपल बॉन्ड सी और यहाँ पे प्लस और यहाँ पे नेगेटिव ऐसे भी लिख सकते हैं, तो सेम ही चीज़ है, समझना। तो primary amine to alkyl isocyanide ये कन्वर्ट कर देता है, तो ये भी गलत हुआ। फिलहाल ऑप्शन आपका ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following nitro compounds does not react with nitrous acid.
नाइट्रस एसिड का फॉर्मूला होता है HNO2, यानी N डबल बॉन्ड O इधर OH। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएजेंट है when it comes to organic chemistry या मोर स्पेसिफिकली आपका जो अमाइन वाला चैप्टर है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, उसका स्ट्रक्चर आपको याद होना चाहिए। तो बेसिकली कहा है कि कौन से ये कंपाउंड है जो कि नाइट नाइट्रो कंपाउंड की बात हो रही है इनफैक्ट, जो कि HNO2 के साथ रिएक्शन नहीं करते। एक लाइनर में आपको बताऊं अगर आंसर, तो जो टर्शरी आपके नाइट्रो एल्केन्स होते हैं टर्शरी, वे रिएक्ट नहीं करते, ठीक है। तो इस हिसाब से अगर आप देखेंगे तो मेरा ऑप्शन क्या आ गया, सी, क्योंकि ये टर्शरी नाइट्रो एल्केन है, क्योंकि जो NO2 है टर्शरी कार्बन पे जुड़ा है। समझ में आपको? इधर देखेंगे NO2 primary carbon पे, ये प्राइमरी है, ये भी प्राइमरी है और ये वाला सेकेंडरी कार्बन पे जुड़ा है, राइट गाइस। तो ये तीनों प्राइमरी प्राइमरी सेकेंडरी सबके सब रिएक्शन कर सकते हैं। ये इकलौता ही टर्शरी नाइट्रोएल्केन हो गया जो कि नाइट्रस एसिड से रिएक्शन नहीं कर पाएगा। ये तो फिलहाल हो गया, समझ में आ गया। लेकिन अब ऐसा है क्यों? तो देखिए आपको गाइस शॉर्ट में बताता हूँ। जैसे मैं अभी आपको प्राइमरी वाला लेता हूँ NO2। ओके गाइस, ये मेरा प्राइमरी एल्केन है, CH2 है ही। अब क्या होगा, देखिए जब भी आप HNO2 के साथ रिएक्शन करते हो, इसमें ये शॉर्ट ट्रिक है, तो ये HOH है ना, ये मिलकर ये H2 निकाल देते हैं और यहाँ पे CH, ये N double bond O, N double bond O और ये बन जाता है। समझ में आपको गाइस? अगेन अब ये क्या होगा, इसका टोटोमराइजेशन होता है नाइट्रो एंड एसी फॉर्म का। नाइट्रो एंड एसी यानी ये क्या है, नाइट्रो फॉर्म है, ये एसी फॉर्म में कन्वर्ट होगा तो ये क्या होगा, ये जो डबल बॉन्ड है यहाँ पे आएगा और ये यहाँ पे आता है। समझ में आपको? तो R C double bond N, यहाँ पे एन पे ओ एच, इधर ओ और इधर एन डबल बॉन्ड ओ, ये एसी फॉर्म है। टोटोमेरिज्म I guess आपको पता होगा बेसिक, ठीक है। सो ये अगेन क्या होगा, अगर मैं इसमें गाइस जस्ट एक एफ आई ए बता रहा हूँ, अगर मैं इसमें एन ए ओ एच डाल दूं तो एक रेड कलर का मेरा सॉल्यूशन बन जाता है। ओ एच नेगेटिव क्या करेगा, जो ये एसिडिक एच है इसको फैच कर लेगा और यहाँ पर N O double bond N O negative N A plus, ये सॉल्यूशन फॉर्म बन जाती है और ये बेसिकली रेड कलर का होता है, ठीक है। अब ये वाला जो बना एसी फॉर्म, ये ब्लू कलर का होता है, जैसे ही इसमें एल्कली डाल देते हैं ये रेड कलर में कन्वर्ट हो जाता है। तो ये प्राइमरी जो अमाइन हुआ इसकी रिएक्शन हुई। समझ में आया आपको गाइस? नाउ अगेन अब क्या होता है, फॉर एग्जाम्पल अब मैं इस H को हटा के, ठीक है, मैं R जोड़ देता हूं तो ये सेकेंडरी बन गया, ठीक। तो अब इसमें क्या होगा, HNO2 के साथ रिएक्शन करके सेम प्रोडक्ट ये वाला बना दिया, ठीक है, समझ में आया। अब ये नाइट्रोफॉर्म है, इसमें टोटोमराइजेशन होने के लिए कोई भी H नहीं है, यहाँ H है क्या?
नहीं है ना कोई, तो टोटोमराइजेशन होगा ही नहीं। तो सेकेंडरी जो मेरा अमाइन है, ये नाइट्रो एल्केन है, ये यहीं पे रुक जाता है, जो कि एक ब्लू कलर्ड सॉल्यूशन है लास्ट टाइम की तरह। अब इसमें NaOH डालू ना डालू मैं कुछ भी फर्क नहीं पड़ने वाला। अब आपको गाइस आगे और समझ में आ गया कि टर्शरी क्यों नहीं करते, इस H को भी हटा दूं, R लगा दूं। अब इसको हटाने के लिए H कहाँ है इसमें, तो यही रिएक्शन नहीं करता, तो इसीलिए जो टर्शरी है Amines मेरे इसमें रिएक्शन नहीं करते। ठीक है, तो सी ऑप्शन हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A given nitrogen containing aromatic compound A, ठीक है, कोई एरोमेटिक कंपाउंड ए दिया हुआ है, reacts with S N H C L followed by, कोई इसके बाद रिएक्शन हुई, इसके बाद मैंने रिएक्शन कराई इसकी अगेन एच एन ओ टू के साथ to give an unstable compound B. Okay, B on treatment with phenol, अब ये इसकी मैंने फिनोल के साथ रिएक्शन कराई, forms a beautiful coloured compound C, एक कलर्ड कंपाउंड बना सी, कलर है, with the molecular formula C twelve H ten N two O. The structure of compound A is. अब देखिए गाइज, मैं इस टाइप का अगर कोई क्वेश्चन आता है, मैं ए मुझे बताना है, इसका फाइनल आंसर दिया है। अब देखिए सी तीन या चार होते का नंबर ऑफ कार्बन्स, तो मैं फिर भी थोड़ा इसका आइसोमेरिज्म बना सकता था, नंबर ऑफ देख सकता था कि कौन सा इस प्रोफाइल को सूट कर रहा है, स्ट्रक्चर बना सकता था, राइट गाइस, समझे आप। लेकिन अब इसमें क्या है, इतना सी ट्वेल्व है तो इतना बड़ा मैं कैसे बनाऊंगा आइसोमेरिज्म, ठीक है। तो अब इसमें बेस्ट ऑप्शन यही रहता है कि आप ऑप्शन को चूज करें, उसके अकॉर्डिंग काम करें। देखिए एस एन एच सी एल ये एक बहुत ही अच्छा बेसिकली जो रिएक्शन है ये रिडक्शन की रिएक्शन है एंड बहुत ही कॉमन रिडक्शन की रिएक्शन है। और जब बार बार आप देखते हैं एस एन एच सी एल के बजाय इसमें आपको Z N plus H C L भी दे सकते थे या जेड एन एच सी एल, इसके बजाय आपको F E H C L भी दे सकते थे, इसके बजाय आपको हाइड्रोजनेशन भी कर सकते थे H two with P D catalyst. ये जो सारे रिएक्शन होते हैं ये रिडक्शन की ही रिएक्शन है, समझ में आपको। अब मैं देखिए ऑप्शन जब देखता हूँ Amines का कोई रिडक्शन जब मैं करूंगा क्या बनेगा, ये मुझे कुछ सूट नहीं करी। देखिए मैं पर्सनली, क्योंकि मैं इतने क्वेश्चन की प्रैक्टिस करता हूँ, अमाइन का रिडक्शन करके कहाँ जाऊंगा मैं, कोई ऐसी सूटेबल रिएक्शन मेरे दिमाग में नहीं आती सबसे पहले। अब मैं बी ऑप्शन देखता हूँ एन ओ टू, हाँ ठीक है, मुझे लग रहा है कि एन ओ टू में भी मेरा बन सकता है, क्योंकि एन ओ टू का रिडक्शन बार बार करते हैं, ठीक है। अभी फिलहाल मैं इसको हटा दूं, रिडक्शन ही होना है। तो मैंने अब सोचा कि चलो लेट जस्ट सपोज, अब देखिए मैं हिट एंड ट्रायल ही कर रहा हूँ गाइज, ऐसा नहीं है कुछ भी है। लेट जस्ट सपोज कि यहाँ पर एन ओ टू में मान लूँ, अब क्या होगा, रिडक्शन होगा। मुझे पता है एस एन एच सी एल के साथ एन ओ टू के साथ रिएक्शन करते ही ये मेरा एन एच टू में कन्वर्ट हो जाता है। अब जैसे ही यहाँ एन एच टू में कन्वर्ट हुआ तो मुझे लगा अगर ये आंसर है तो ये उस हिसाब से कट गया, ठीक है। अब N H two and H N O two के साथ रिएक्शन हो रही है, ये बेसिकली बहुत ही कॉमन किसकी रिएक्शन है, Diazotization की। अगर आपने मेरी रिएक्शंस देखी हैं diazotization and azo dye formation की, या इनफैक्ट अगर आपने मेरा जो जेई का अमीनो वाला चैप्टर है वो भी देखा होगा तो आपको कोई क्वेश्चन इसमें रुकना नहीं चाहिए। देखिए गाइस, जिन स्टूडेंट्स को नहीं पता, मैं आपको बता दूं कि देखिए NH2 के साथ रिएक्शन हो रही है या RNH2 के साथ रिएक्शन हो रही है, ये एलिफेटिक है एरोमेटिक है। जब भी आप NaNO2 plus HCl के साथ रिएक्शन करते हो, NaNO2 plus HCl ये क्या बनाएगा, देखिए HNO2 बना देता है, जो कि अभी पिछली रिएक्शन में आपकी रिएक्शन हुई। सो HNO2 plus HCl बनता है NaCl, ठीक है। तो HNO2 के साथ इसकी रिएक्शन होती है, ये भी क्या है HNO2 plus NaCl। तो मेन जो इसमें जो रिएक्टेंट है वो HNO2 है। समझ में आपको इतना तो, तो अभी इसमें मैं ये हटा देता हूँ और मैंने देखा HNO2 के साथ ही मेरी रिएक्शन होनी है। अब क्या होगा, अब सिंपल वही H2O निकलता है जो अभी बताया था आपको, तो डबल बॉन्ड O OH, इधर भी N double bond O OH, और ये क्या होएगा गाइस, ये बहुत ही कॉमन है, अगर याद रख सकते हो तो याद करें, H2O निकाल देगा, H2O निकाल दिया। अब H2O निकलने के बाद ये कुछ इस टाइप का कंपाउंड बन जाएगा, N double bond N OH, इधर क्या हो जाएगा R N double bond N OH, दोनों के ऊपर लोन पेयर है इधर, ठीक है। अभी मैं इधर की बात कर रहा हूँ, ऑब्वियसली इधर भी लोन पेयर है, लेकिन ये मेरा जो पॉइंट ऑफ अभी इंटरेस्ट है वो इसको मैं देख रहा हूँ। ये क्या करता है गाइस, ये लोन पेयर इस पे रीअरेंज होगा और ये बॉन्ड बेसिकली ब्रेक हो जाता है, पुश हो जाता है। ये होगा क्योंकि मीडियम क्या है, ये होगा इस पे और ये बॉन्ड ब्रेक हो जाता है। तो कुल मिला के आपका यहाँ पे एक इस टाइप का कंपाउंड बन जाएगा, एन ट्रिपल बॉन्ड एन, और तीन चार बॉन्ड हो गए तो इधर पॉजिटिव, एंड अगेन इधर क्या बन जाएगा R N triple bond N positive. इसको आप इस तरह से भी लिख सकते हैं, जस्ट मैं एफ वाई आई बता रहा हूं आपको, एन टू पॉजिटिव, इधर आर एन टू पॉजिटिव, ठीक है। तो ये सेम चीज है, इसको आप बोलते हैं Diazonium Salt. तो जैसे आपने रिएक्शन में सपोज यहाँ पे सी एल नेगेटिव डाल लूं सॉल्ट की फॉर्म में, तो क्या हो जाएगा बेंजीन Diazonium क्लोराइड, समझ में आपको, या बेंजीन Diazonium Salt, इस तरह से आप इसको बोल देते हैं। तो कुल मिला के ये एक इंटरमीडिएट है, ये एक इंटरमीडिएट है, इसकी रिएक्शंस होती हैं आगे बहुत सारी, अभी हम देखेंगे। फिलहाल ये आपका इंटरमीडिएट बन गया। जब आप एरोमेटिक की बात करते हो, एरोमेटिक में तो यहीं पे रिएक्शन रुक जाती है, लेकिन जब आप इस एलिफेटिक की बात करते हैं ना, तो ये यहाँ पे रिएक्शन रुकती नहीं, ये थोड़ा अनस्टेबल हो जाता है। अनस्टेबल इसलिए होगा गाइस क्योंकि इसमें तो एल्काइल ग्रुप ही है सिर्फ, और ये अच्छा लिविंग ग्रुप है, निकलना चाहता है। इसमें भी ये निकलना चाहेगा, लेकिन क्योंकि पॉजिटिव चार्ज कंजुगेशन में है ना अंदर डबल बॉन्ड्स के, तो ये बेसिकली इसके कंपैरिजन में थोड़ा फिर भी लेस, मतलब थोड़ा सा स्टेबिलिटी बढ़ जाती है इस केस में, तो ये इसी फॉर्म में रह जाता है। इसको कोई न्यूक्लियोफाइल की जरूरत है जो कि अटैक करके इसको निकाल ले, समझ में आपको। लेकिन इस केस में क्या होगा, ये निकलना ही चाहता है, तो अगेन क्या होगा इसमें जो रिएक्शन में H2O या वाटर के साथ रिएक्शन कर देता है, और ये H2O इस पे अगेन वही न्यूक्लियोफिलिक अटैक करके N2 निकाल लेगा, यानी ROH2 positive plus N2 gas is released. समझ में आया? और इसको आप कैसे लिखते हैं, प्रोटॉन निकल जाता है तो ROH। तो आपको कोई क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जब एनिलिन को आप नाइट्रस एसिड यानी HNO2 के साथ रिएक्शन कराते हो तो बेंजीन डाइजोनियम, जो ये Diazonium Salt बनता है, लेकिन जब आप ये एल प्राइमरी अमाइन की रिएक्शन कराते हो नाइट्रस एसिड के साथ, तब Diazonium Salt नहीं बल्कि एल्कोहल बनता है। ये गाइस आपका फाइनल प्रोडक्ट है, ये वाला नहीं है, इसमें ये वाला है। समझ में आया? ये एक स्टेप आगे H2O से भी रिएक्शन कर देता है। ये इस पे मैंने आपको समझा दिया है। आगे जो क्वेश्चन इस पे पूछे गए हैं मैं आपको डायरेक्ट कराऊंगा, इसमें भी डायरेक्ट कराऊंगा, समझ में आपको कोई डाउट नहीं। नाउ ये जो इंटरमीडिएट बना HNO2 के साथ रिएक्शन करके, B बोला था ना इंटरमीडिएट या अनस्टेबल कंपाउंड, तो ये जो B बना आपका, मैं यहाँ क्या लिख दूं, ये N2 positive लिख देता हूँ। अब इसकी एल्कोहल के साथ रिएक्शन कराई और C, अगेन गाइज ये एक एजोडाई की रिएक्शन है, Azo dye formation. So basically हमारे जो कोर्स में तीन तरह की डाइज हैं, एक तो फिनोल ऑरेंज, एक है एनिलिन येलो, एक है नेप्थाल रेड। ठीक है, रेड कलर की है ये, येलो कलर की डाई है एंड ये ऑरेंज कलर की डाई है। तो जब भी आप इस डाइएजोनियम से, ठीक है, इसका हालांकि मैंने पूरा अच्छा मैकेनिज्म आपको समझाया हुआ है, तो आप उस वीडियो में देखें, मैं डेस्कटॉप, डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा उसका लिंक अगर आपको इंटरेस्ट है। लेकिन इसमें आपको मैं मैकेनिज्म बताऊंगा, इसमें आपको डायरेक्ट मेथड बता दूंगा। देखिए जब भी इसके तो फिनोल ऑरेंज है ना, फिनोल के साथ रिएक्शन होगी तो क्या होगा, ये जो एन है ना, ये, ये देखिए ये इसका ऑर्थो पैरा, ये ऑर्थो मेटा पैरा जो पोजीशन है, यानी 1 2 3 फोर्थ पोजीशन से इस नाइट्रोजन का बॉन्ड बन जाता है। ठीक है, और ये कुछ इस तरह से बन जाएगा। देखिए N double bond N O H, ये तो बॉन्ड बन गया और ये ऐसे टूट जाता है। समझ में आपको, ये इस तरह की रिएक्शन आप डायरेक्ट शॉर्टकट में मान सकते हैं। तो ये, ये आपका जो प्रोडक्ट बना, ये फाइनल प्रोडक्ट बना है इस रिएक्शन का, समझ में आपको। और अगर आप देखेंगे तो C twelve H ten N two O यही रिएक्शन इसका फॉलो कर रहा है। ठीक है, एन टू है, ओ भी है, सी ट्वेल्व है, one two three four five six, one two three four five six, और आगे देखेंगे हाइड्रोजन भी सेम रहेंगे। तो ये जो प्रोडक्ट बना आपका फाइनल प्रोडक्ट है। इनफैक्ट ये कलर्ड कंपाउंड कहा था ना, तो ये ऑरेंज कलर की डाई है, फिनोल ऑरेंज। समझ में आया आपको गाइज कि मैं क्या कह रहा था? बाक वैसे भी गाइज देखिए, मैं इसमें एक हिंट ले सकता था, जैसे ही एच एन ओ टू आया ना तो मैं ये सोच लूंगा कि या तो कोई नाइट्रो कंपाउंड है बना होगा, या कोई Diazonium Salt होगा ऐसा बना होगा, उसी में ही मेरी रिएक्शन हो सकती थी। तो जैसे Diazonium Salt होगा तो मैं मानता हूँ एच एन ओ टू को रिएक्शन होनी चाहिए एनिलिन के साथ, लेकिन एनिलिन तो यहाँ एक स्टेप पहले दे दिया इसमें, इसका मतलब ये नहीं होना चाहिए। NO2 का अगर मैं रिडक्शन करता हूँ NH2 बन गया, अब आगे रिएक्शन मेरी फॉलो हो गई सेम। समझना आपको कैसे किया मैंने, थोड़ा सा हिट एंड ट्रायल से स्टार्ट करते हैं, जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे इतना आसान हो जाए, हो जाएगा। वैसे भी गाइस ये क्वेश्चन ज़्यादा टफ नहीं था। तो आपका जो क्वेश्चन बी है, इट इज़, जो ऑप्शन बी है, it is correct answer. Next question देखते हैं। The correct statement regarding the basicity of aryl amines. सबसे बेसिक एनिलिन ले लेते हैं, अराइल अमीन, ठीक है गाइस। अब ये बेसिक है क्यों, इसको एक्सप्लेन करना है। पहला है कि aryl amine are generally more basic than alkyl amine. अब इन्होंने कहा है बेसिकली, देखिए एनिलिन और मैं कंपेयर करता हूँ C H three N H two को, ये एल्काइल अमाइन हो गया, प्राइमरी अमाइन है, और ये हो गया aryl amine. Aryl amines are generally more basic than alkyl amine because of aryl group. ये क्या है, सरासर गलत है, रॉन्ग स्टेटमेंट है। इसलिए क्योंकि aryl amines basically less basic हैं देन primary amines या इस अमाइंस के। क्यों? बिकॉज इधर जो लोन पेयर है इसी की वजह से इनकी बेसिसिटी है। इसमें जो लोन पेयर है, ये वाला जो प्रसाद है लोन पेयर का, इस पूरी रिंग में बट जाता है, तो इसकी ओवरऑल जो इफेक्टिवनेस है वो रिड्यूस होगी। लेकिन इधर लोन पेयर कहीं नहीं बढ़ता, इसमें डीलोकलाइज्ड हो गया। अगर मैं प्रॉपर एक टर्म बोलूं, डीलोकलाइजेशन हो जाता है ऑफ दिस लोन पेयर। लेकिन but on the other hand here in this case of alkyl amines, this lone pair is on localized here. It doesn't delocalized because it does not have any ring. ठीक है, इनफैक्ट जो ये आपका एल्काइल ग्रुप है, इन दिस केस जो मैंने मिथाइल लिया है, इसका भी थोड़ा प्लस आई इफेक्ट हो जाता है, तो नॉर्मल लोन पेयर से भी थोड़ा सा एक्स्ट्रा इसका बेसिसिटी बढ़ गया। प्रसाद कहीं नहीं बटा, यहीं की यहीं है, इधर प्रसाद पूरा रिंग में बट गया, तो ये लोन पेयर बट गया, तो इसलिए वैसे भी लेस बेसिक है, ये मोर बेसिक है, तो बेसिकली ये स्टेटमेंट ही गलत है। बी ऑप्शन है aryl amines are generally more basic than, ये भी मैं देखते काट दिया, लेकिन अब चलो रीजन देख लूँ इसका। Because the nitrogen atom in aryl amines is sp3 sp hybridized. Nitrogen atom in this, ये क्या sp hybridized है क्या? नहीं है ना गाइस, लोन पेयर है सिंपल वही यार। अब देखिए NH2 इधर ये रिंग है, ये लोन पेयर है, ये क्या है, पिरामिडल शेप है ना, सिंपल यही शेप होगी इसकी, ये रिंग, ये H पिरामिडल शेप है। अब देखिए lone pair plus bond pair बनाते हैं तो एक सिग्मा, दो सिग्मा, तीन sigma, bond pair three, lone pair one, भाई लोन पेयर की बात कर रहा हूँ ना, दो इलेक्ट्रॉन है, वन पेयर, तो फोर आ गया, फोर किस में आता है, sp3, sp3 hybridized है भैया, इसमें तो है ही नहीं, ये तो ऑब्वियसली sp3 दिख ही रहा होगा, इसका भी तो स्ट्रक्चर ऐसे ही बनता है पिरामिडल, तो ये भी गलत है। तीसरा देख लेते हैं चलो कि aryl amines are generally less basic than alkyl amine. चलो इसने थोड़े काम की बात करी, because the nitrogen lone pair electrons are delocalized by interaction with the aromatic ring pi electron system. Yes, ये पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम है ना, तो दिस इज करेक्ट, वही जो है ना आपकी आपको समझाया था। डी ऑप्शन देखते हैं कि aryl amines are generally more basic than alkyl amines, again ये भी गलत हो गया, because nitrogen lone pair are not delocalized, delocalized by the interaction with the aromatic ring pi electron system. क्या अब लिखा हुआ, उल्टा ही लिख दिया, ठीक है, तो सी ऑप्शन आपका करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। द फॉलोइंग रिएक्शन, ये रिएक्शन दी और ये प्रोडक्ट बनाया, is known by the name. देखिए गाइस, बेसिकली ये अगर मुझे रिएक्शन भी नहीं पता होती तो मैं इसको कैसे कर सकता था। अब देखिए अभी नेम रिएक्शन तो मैं अभी आपको बता ही दूँगा गाइस। देखिए इस पे लोन पेयर है, हमेशा आपका नेम रिएक्शन नहीं आएगा ना पूछने को, मेथड भी पूछ सकते हैं। देखिए मैं इसको अलग से ड्रॉ कर देता हूँ अब, और आपको ताकि इसमें थोड़ा सा आसानी रहेगी समझने में, थोड़ा मैं सभ्य सा थोड़ा इसका डायग्राम बना देता हूँ। तो ये कुछ इस तरह से बना है, ठीक है गाइस, और NaOH के साथ इसमें रिएक्शन कराई गई है। अब देखिए सबसे पहले होता क्या है, अगर मैं NaOH भी ना देता तब भी ये इसमें रिएक्शन कर सकता था। फिलहाल अब मैं मानता हूं कि N लोन पेयर नाइट्रोजन ने इस C के साथ अटैक किया और ये बॉन्ड ब्रेक हो गया, SN2, राइट। अब क्या होगा, ये जो बॉन्ड हुआ, ये जो रिंग बनी, ये NH2 positive C double bond O और ये यहाँ पर रिंग बन गई। समझ में आपको ना हो, ये जो NaOH था, OH नेगेटिव, इसका होना ना होना गाइस बराबर है, H2O भी होता तब भी हो जाता। ये एक जो प्रोटॉन है ये हटा देगा यहाँ से, ठीक है, और H2O बन जाएगा, और कुछ नहीं। ये जो आपका प्रोडक्ट बना वही ये लिखा हुआ है, और कुछ नहीं था गाइस, सिंपल यही करना था। और इस जो इस रिएक्शन का नाम है वो क्या है, शॉर्टन बोमन रिएक्शन। ये गाइस बहुत पुरानी रिएक्शन है, तो उस टाइम पे क्या होता था, हर रिएक्शन जो भी कराई उसमें एक अपना जो केमिस्ट होते थे अपना नाम दे दिया करते थे। तो इसी अभी तो आपको देख के आसान लग रही होगी, लेकिन जो नेम रिएक्शन है वो इस टाइप की है, ज़्यादा कॉमन रिएक्शन नहीं है, इसलिए थोड़ा सा टफ हो जाता है। फिर भी अगर देखिए परकिन रिएक्शन नहीं हो सकती, आप इसको काट के भी यूज कर सकते थे। फ्रीडल क्राफ्ट नहीं हो रही है, फ्रीडल क्राफ्ट में इलेक्ट्रोफाइल का एडिशन होता है, इसमें कोई एडिशन नहीं हो रहा है, तो ये मेरा गलत हो गया। ऐसी टाइलेशन रिएक्शन भी नहीं हो रही है, ऐसी परकिन रिएक्शन भी आप काट सकते हैं, ठीक है। इस तरह से मेरा शॉर्ट एंड बोमन रिएक्शन आ गया, ऐसे भी कर सकते हो आप। सो फिलहाल सी ऑप्शन है। Next question.
Method by which aniline can not be prepared is, अब देखिए पहला क्या है, डिग्रेडेशन ऑफ बेंजामाइड, यानी पहला, अब देखिए पहला ऑप्शन देख रहा हूँ, बेंजामाइड क्या हो गया ये, with bromine in alkaline solution B R two K O H, ये अभी बताया था आपको Hofmann bromide reaction. Hofmann bromide reaction क्या है, R C W N S two K O basically R N S two में कन्वर्ट कर देता है, ये सी डब्ल्यू हट जाएगा, तो इसमें भी ये सी डब्ल्यू हटा दे और ये एन एस टू डायरेक्ट इस रिंग इस कार्बन से जुड़ गया। ये क्या है, एनिलिन है, इसको एनिलिन ही बोलते हैं, एनिलिन हो गया। तो यानी अब ये मेथड सही है, कैन नॉट भी पूछा है कि किससे नहीं बनेगा, तो फिलहाल मेरा आंसर नहीं है ये। दूसरा क्या पूछा गया है कि reduction of nitrobenzene with H two P D. अभी आपको बताया था कि नाइट्रोजन जो एन ओ टू है एच टू पी डी के साथ रिएक्शन करा देते, S N H C L, Z N H C L, F E H C L कुछ भी दे देते, ये रिडक्शन की रिएक्शन है, एन एच टू इसमें बन जाता है। समझ में आपको गाइस? तो बेसिकली इथेनॉल क्या है, एक मीडियम है, सॉल्वेंट है, ठीक है। तो ये क्या बन गया आपका, एनिलिन बना है। तो ये मेथड सही है, कैन नॉट भी पूछा, ये गलत हो गया आंसर। सी क्या पूछा है, potassium salt of phthalimide, phthalimide method हो गया, गैब्रियल थैलेमाइड सिंथेसिस, राइट। अभी समझाया था गाइस, तो मैं इसमें थोड़ा सा डायरेक्ट कर दूंगा। N H treated with potential salt of phthalimide, यानी पोटेशियम साल्ट क्या होगा इसका, KOH के साथ मैंने रिएक्शन कराई थी, इसके OH नेगेटिव ने H को खींच लिया, तो यहाँ पे क्या बन गया, N नेगेटिव K प्लस, ये potential potassium salt of phthalimide हुआ। इसको जब आप क्लोरोबेंजीन के साथ रिएक्शन कराते हैं, यानी ये वाला, तब क्या होगा, followed by hydrolysis with aqueous NaHCl, तो अब क्या बनेगा, देखिए ये वाला इसके साथ कोई मेजर रिएक्शन नहीं देता। क्यों गाइज, क्योंकि पहली बात तो ये जो लोन पेयर है ये काफ़ी ज़्यादा बट गया है, इधर भी और इधर भी, तो ये जो लोन पेयर, ये जो नेगेटिव चार्ज है, इसकी स्ट्रेंथ बहुत ही वीक है, बहुत ही कम है। समझ में आपको? ये बेसिकली रेजोनेंस में इसके साथ भी इसके साथ भी तो वीक हो गया बहुत ज़्यादा। अब क्या होगा, इस Cl को सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होने के लिए एक स्ट्रॉन्ग बेस होना चाहिए, जैसे NaNH2, जो कि बहुत ही ज़्यादा one of the strongest base है जो हम ऑर्गेनिक में पढ़ते हैं, NaNH2 sodamide. तो उसके साथ तो ये NaNH2 निकल सकता था, NH2 बन। अगर मैं इसके बजाय यहाँ पे मैं कहता क्लोरोबेंजीन को NaNH2 के साथ रिएक्शन करा दी, तब ये सिंपल NH2 में कन्वर्ट हो जाता। बेंजाइन मैकेनिज्म से बनता है, मेरी वीडियो देखिएगा बेंजाइन की, उससे समझ में आ जाएगा। फिलहाल आपको ज़्यादा कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, ये मेथड से नहीं बन रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब बन नहीं रहा है तो मेरा करेक्ट आंसर हो गया, क्योंकि कैन नॉट बी प्रिपेयर्ड पूछा था ना, तो सी आंसर हो गया, ठीक। अगर इसमें NaNH2 देते ना तब मेरा बन जाता, I hope guys आप समझ ही रहे होंगे, ये बहुत ही बेसिक क्वेश्चन था, कुछ इसमें इतना था नहीं कुछ। हाइड्रोलिसिस ऑफ फिनाइल आइसोसाइनाइड, अब फिनाइल आइसोसाइनाइड क्या है, देखिए गाइज मैं आपको एक ट्रिक बता रहा हूँ। ये आइसोसाइनाइड हो गया, जब भी इसका आपको हाइड्रोलिसिस करना हो इस टाइप के कंपाउंड का, तो आप किस तरह करेंगे। देखिए ये जो ये वाले इस टाइप के कंपाउंड होते हैं, एन और सी के बीच में जो बॉन्ड बना है, तो इसको until unless it is said ये दिया हुआ है, तो इसमें जब भी मैंने हालांकि इसकी एक ट्रिक की वीडियो बनाई हुई है, तो देखिए जब भी आप इस तरह का बॉन्ड होगा, एक कोऑर्डिनेशन एंड ये, इनका आप जब ब्रेक करते हैं तो नाइट्रोजन पे तो दो बॉन्ड रह जाते हैं, क्योंकि जो लोन ये कोऑर्डिनेशन बॉन्ड है इसके पास है, तो इसके ब्रेक होने के बाद इसके और इसका तो दो बॉन्ड इसके पास आ गया। ये जो एन का डबल बॉन्ड था ना, आधा इसके पास, आधा इसके पास, आधा इसके पास, आधा इसके पास। अब ये जो कि दो बॉन्ड थे ये इसके पास ही थे, समझ रहे, ये एक कोऑर्डिनेशन बॉन्ड को आप दो बॉन्ड की तरह माने और पूरा का पूरा सी के पास था, तो ये इस तरह आ जाएगा। समझ में आपको गाइस मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा था। तो जब इसका आप हाइड्रोलिसिस करते हो, फॉर एग्जांपल H3O positive के साथ करता हूँ, हाइड्रोलिसिस है H2O and H positive, acidic hydrolysis. तो अब इसमें क्या है, कार्बन एंड नाइट्रोजन में नाइट्रोजन ज़्यादा इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो अपनी डेंसिटी इधर होगा, पार्शियल नेगेटिव इधर, पार्शियल पॉजिटिव इधर, तो H ion को ये अट्रैक्ट करता है एंड OH को ये, समझ में आया। तो इधर क्या होगा, H H, इधर OH, OH, OH and OH, तो ये क्या होगा NH2। तो सिमिलरली इधर क्या जुड़ जाएगा, ये हो गया NH2, और बाकी का जो ये वाला पार्ट था ये हाइड्रोलिसिस हो गई, ये निकल जाता है वाटर, ये इधर वाटर, क्योंकि एक कार्बन पे दो OH, एक से ज़्यादा OH अनस्टेबल होंगे, तो ये वाला C डबल बॉन्ड O में और ये वाला C डबल बॉन्ड O में कन्वर्ट हो गया, यानी CO2 plus H2O, दो H2। I hope guys आपको समझ में आ गया होगा ये। तो D से भी बन गया। ये ट्रिक है गाइज, अभी आगे और क्वेश्चन करेंगे तो ये ट्रिक मैं इसमें यूज करूंगा, ठीक है। सो उसमें अगर आपको इसमें थोड़ा कम समझ में आया दोबारा देखिएगा वैसे, नहीं तो उसमें आपकी और प्रैक्टिस हो जाएगी। तो फिलहाल इस ये आप इससे बना सकते थे, इसलिए गलत हो गया क्योंकि कैन नोट भी पूछा था। सी आंसर आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The electrolytic reduction of nitrobenzene in strong acidic medium produces. देखिए गाइज ये एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इस पे इनफैक्ट काफी बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। देखिए मैं आपको एक चीज बताता हूँ, जैसे NO2 है, इसका आप इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन कर रहे हैं, इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन की बात कर रहा हूँ। इनफैक्ट अगर मैं नॉर्मल रिडक्शन करता हूँ, जैसे मैं S N plus H C L के साथ कर दूँ, है ना, मेटल और कोई एसिड है मेरा कुल मिला के, या जैसे Z N plus H C L है, एच टू पी डी है, F E plus H C L है, तो इसके साथ सिंपल ये NO2 NH2 में कन्वर्ट हो जाता है। ये तो मुझे पता है ना गाइस, अभी समझा था। अब जब आप इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन करते हैं तो इसमें दो ऑप्शन बनते हैं, या तो वीक एसिडिक मीडियम में, ठीक है, वीक एसिडिक मीडियम, या फिर स्ट्रॉन्ग एसिडिक मीडियम। इस टाइप के में वीक एसिडिक में भी क्वेश्चन पूछा हुआ है, तो ध्यान रखिएगा गाइस, जब भी इस टाइप का रिडक्शन होगा तो डायरेक्ट NH2 में कन्वर्ट हो जाएगा। जब आप वीक एसिडिक मीडियम में यूज करते हो उस केस में भी, जैसे electrolytic reduction of nitrobenzene in weak होता तो यहाँ भी डायरेक्ट ये NH2 में ही कन्वर्ट हो जाता, यानी एल एनिलिन में, सिंपल, समझ ना, इस तरह की इस तरह अंतर आ जाता है स्ट्रॉन्ग एसिडिक मीडियम में। इसमें क्या हुआ, स्ट्रॉन्ग एसिडिक मीडियम में ये बेसिकली फिनोल, ये सॉरी जो नाइट्रोबेंजीन है ये फिनाइल हाइड्रोक्सीअमीन में कन्वर्ट हो जाता है। मतलब देखिए यहाँ पे तो अब तक ये हो गया NHOH, ये बन जाता है। समझ में आपको कि मैं क्या कह रहा हूँ, ठीक है। देखिए जैसे ही क्या होगा, इनफैक्ट ये मतलब इसको आप ऐसे समझे, इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन करा स्ट्रॉन्ग एसिडिक मीडियम में, ये वाला कंपाउंड बना और ये एकदम से रीअरेंज हो जाता है, ठीक है। और ये रीअरेंज होके क्या होगा, ये ये वाला H है, अब देखिए गाइस ये वाला जो H है ये इधर आ जाएगा, जो ये OH है ये इधर आ जाएगा, तो क्या हो जाएगा, इधर NH2, ये H इधर आ गया था और ये OH इधर आ गया, इधर OH, समझ आ गया। सो पैरा अमीनोफिनोल बोलते हैं इसको। आप इसको डायरेक्ट भी याद कर सकते हैं कि वीक एसिडिक मीडियम में NH2 बनता है, स्ट्रॉन्ग एसिडिक मीडियम में मेरा यहाँ NH2 and इधर OH जुड़ जाता है। आप ऐसे भी याद कर लें, लेकिन इंटरमीडिएट जो बनता है ये भी पता होना चाहिए क्योंकि क्वेश्चन इस पे भी बन सकता है। समझ में आपको गाइस, फिनाइल हाइड्रोक्सी अमीन हुआ, ये रीअरेंज होगा और पैरा अमीनो फिनोल में कन्वर्ट हो गया। तो इसका जो आंसर है फिलहाल मेरा सी ऑप्शन है। आगे एक क्वेश्चन पूछा गया है जिसमें वीक एसिडिक मीडियम के बारे में पूछा गया था, और ये क्वेश्चन था गाइस 2005 में पूछा गया था। इसमें क्या गया कि electrolytic reduction nitrobenzene in weak acidic medium, ठीक है। तो आप देख सकते हैं ये चीजें डायरेक्ट पूछी गई और इतनी टफ नहीं है गाइस, दो चार बार आप प्रिपरेशन कर लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। Electrolytic reduction in weak acidic medium में क्या होगा, एनिलिन में कन्वर्ट हो जाएगा। समझ में आपको guys, so C is correct. Next question देखते हैं। In the following reaction the product A is, अब देखिए गाइस ये ये क्या बन रहा है आपका, एजोनियम Diazonium Salt है, N triple bond and C L negative, right, कुछ ऐसा। सी एल नेगेटिव को लिखें आप ना लिखें, फिलहाल कोई काम करिए। और NH2 के साथ रिएक्शन हो रही है। अब मैं जैसे इसको देखता हूँ ना गाइस, मुझे पता लग जाएगा ये बेसिकली एजोडाई फॉर्मेशन हो रही है। और इस केस में अब क्या है, ये एनिलिन येलो की फॉर्मेशन है, मैंने आपको बताया था ना कि तीन तरह की डाई मेरे सिलेबस में है, फिनोल ऑरेंज, फिनोल ऑरेंज का एक क्वेश्चन अभी हमने सोल्व किया था, ये है एनिलिन, एनिलिन येलो का, और एक है नेफ्थॉल रेड। तो इस केस में, उस केस में क्या था कि जो OH था सिंपल ये बॉन्ड इसके बीच में बन जाता है। इस केस में भी क्या होगा, सेम टू सेम है। अगर आपको मैकेनिज्म देखना है तो मेरी वो वीडियो देखिएगा एजोडाई की, लिंक में आपको Description में आपको लिंक मिल जाएगा। NH2 है इस केस में सिंपल, और कुछ नहीं बनना इसमें, ठीक है। तो ये क्या आपका प्रोडक्ट बन जाएगा, ये इस तरह से एन डबल बॉन्ड एन, ये इधर रीअरेंज हो जाता है और यहाँ पर कुछ इस तरह से। समझ में आपको गाइस कोई इश्यू तो होना नहीं चाहिए क्योंकि इसमें कुछ था नहीं। ये है आपकी aniline yellow. So basically D is correct है इसमें answer, right. So next question देखते हैं, which of the following will be most stable diazonium salt. अभी डाइजोनियम पढ़ा हमने, ये इसमें एल्काइल वाले ऑप्शन है, कौन सा स्टेबल होगा। तो मैं इसका सबका स्ट्रक्चर बना दूं एक बार ताकि आपको विजुअलाइज करने में आसानी रहेगी। ओके, ये बन गए ए का, बी का, सी का एंड डी का ये। अब देखिए गाइस, इस टाइप के क्वेश्चन को आप दो तरीके से कर सकते हैं। एक स्मार्ट तरीका है, दूसरा भी मतलब देखिए एक मेथड है बेसिकली मीन। अब इसमें क्या होगा, जो पॉजिटिव चार्ज जितना, देखिए क्योंकि इसमें नाइट्रोजन तीन वैलेंसी रखता है, चार वैलेंसी के साथ इसमें पॉजिटिव चार्ज आ रहा है, तो जो प्रोसेस पॉजिटिव चार्ज को सबसे ज़्यादा रिड्यूस कर रहा होगा वो ज़्यादा स्टेबल हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें प्लस आई इफेक्ट आ रहा है इसका, ठीक है। इसमें बेसिकली जो रिंग है, रिंग के साथ ये पूरी की पूरी रिंग में डीलोकलाइज हो रहा है, तो ये जो रिंग की वजह से इफेक्ट इसका रिड्यूस हो रहा है पॉजिटिव का। समझ में आ रहा होगा गाइस, बहुत बेसिक है। इसमें भी प्लस आई है, इसमें एक का था, इसमें दो का है, इसमें भी सिर्फ प्लस आई है, रिंग है, लेकिन इसका कोई इफेक्ट नहीं है क्योंकि यहाँ पे सी एच टू ग्रुप जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो कुल मिला के मेरा जो, क्योंकि इसमें रिंग में डीलोकलाइज हो रहा है तो मेरा करेक्ट आंसर इसमें बी हो गया। ये तो मैं समझ गया। लेकिन अगर आपको गाइज एक स्मार्ट तरीका देखना है, देखिए अभी मैंने गाइज आपको बताया था कि जो मेरा एल्काइल वाले एजोनियम साल्ट होते हैं ट्रिपल बॉन्ड एन, ये बेसिकली लेस स्टेबल रहते हैं देन मेरे जो रिंग वाले इसके साथ रहते हैं। बताया था आपको रीजन वही यही था, डीलोकलाइज हो जाता है ये, क्योंकि लेस स्टेबल है तभी तो ये H2 के साथ रिएक्शन करके R O H plus N two gas release कर देते हैं, लेकिन इस केस में ये यहीं पे रुक जाता है। इसका मतलब एल्काइल वाला लेस स्टेबल है, ये ज़्यादा स्टेबल है। तो अगर आप गौर से भी देखेंगे ना सारे ऑप्शंस को, तो ये भी एल्काइल है, ये भी एल्काइल है, ये वाला, ये वाला सेम है, ये वाला भी एल्काइल है। रिंग से कंफ्यूज मत होइएगा, सिंपल इस वाले कंपाउंड के साथ जुड़ा हुआ है, सी एच टू के साथ एल्काइल है। समझ में आ रहा? तो सारे के सारे कम ही स्टेबल होने चाहिए, ये ज़्यादा स्टेबल होने चाहिए वैसे भी।
मतलब एक थोड़ा सा आइडिया तो हुआ ही होगा आपको कि मैं क्या बताना चाह रहा था। तो बी ऑप्शन सही। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Nitrobenzene on reaction with concentrated H2SO4 and HNO3, NO2 हो गया नाइट्रोबेंजीन, HNO3 and H2SO4 क्या बनाएंगे? आपको बताया था नाइट्रेशन की रिएक्शन है, NO2 positive बनाते हैं, यानी इलेक्ट्रोफिलिक जो आपकी एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है नाइट्रेशन की। अब इसमें क्या होगा, मैंने आपको बताया था ना इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, NO2 एक बहुत ही अच्छा इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, तो ये effect basically ortho and para position से इलेक्ट्रॉन क्लाउड को खींच लेगा, तो ओवरऑल इधर डेल नेगेटिव आ जाता है, पोटेंशियल बढ़ जाएगा, तो ये जो पोजीशंस हैं इनको खींच लेती हैं, इसको या इसको, समझ में आपको गाइस। तो कुल मिला के क्या बन जाएगा मेरा, ये वाली जो पोजीशन पे NO2, इधर NO2 जुड़ जाएगा, क्योंकि यहाँ से ऊपर से इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप जुड़ा था, बहुत ही ज़्यादा बेसिक था। तो इसको क्या बोलते हैं, वन थ्री डाई नाइट्रोबेंजीन, इसका मतलब मेरा डी ऑप्शन सही है। इनफैक्ट अगर मैं उसका और फिर से एच एन ओ थ्री उसके साथ रिएक्शन कराता हूँ, जो तीसरा एन ओ टू जुड़ेगा वो भी मेरा इधर मेटा पोजीशन पे ही जुड़ जाता है, समझ में आपको। तो अभी फिलहाल ये वाला आंसर पूछा था तो ये डी हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो बेसिकली गाइज इस रिएक्शन में ये N two C L diazonium chloride है, ठीक है, और ये बी आर जुड़ा हुआ है, एन ओ टू जुड़ा हुआ है और ए पूछा गया है। तो गाइज देखिए सबसे पहले आपको बता दूं H G S O four and H two S O four oxymercuration demercuration वाला हो गया, तो ये बेसिकली ओ एच जोड़ता है, तो इसमें तो फिलहाल इसका कोई काम नहीं है। क्या करेगा, अगर ये तीन बेसिकली एल्कीन इस टाइप का है मेरा, तो अगर मैं H G S O four H two S O four इसके साथ रिएक्शन कराता हूँ ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन रिएक्शन, तो मेरा इधर ओ एच जुड़ जाता है, समझ में आपको। तो ये रिएक्शन है, तो ये वाला तो फिलहाल नहीं है। अगर मैं C U two C L two के साथ रिएक्शन कराता इसमें, तो C U two C L two में जो सी एल नेगेटिव है वो इस पर अटैक करता, ये पूरा बॉन्ड ब्रेक हो जाता, तो इधर सी एल भी जुड़ जाता प्रोडक्ट में। तो इसलिए अब ये वाला भी नहीं है, डी भी नहीं है। पॉजिटिव चार्ज इधर ये जो हाइड्रोलिसिस हो रहा है, हाइड्रोलिसिस करके आप कहाँ जाएंगे इसका, ये तो एक वीक बॉन्ड है, इसको एक न्यूक्लियोफाइल चाहिए, इसके अलावा और कुछ नहीं चाहिए, ठीक है। ये एसिडिक हाइड्रोलिसिस हो रहा है, हाइड्रोलिसिस करके क्या करोगे आप इसका बताओ, इधर करोगे आप इसका कुछ नहीं फर्क पड़ने वाला, क्योंकि ये बेसिकली एरो ये वो है ना गाइस, एरोमेटिक रिंग है, तो ये किस तरह होगा, कोई लॉजिक नहीं बनता है ना। ओ एच किस पे अटैक करेगा, क्या निकलेगा, ओ एच टू, मतलब कुछ लॉजिक नहीं बन रहा हाइड्रोलिसिस का।
अब क्यों वैसे भी गाइस ये मैंने आपको समझाने के लिए बताया है, मुझे देखते ही इसमें आंसर पता लग गया था, H three P O two. H three P O two basically hydride donor है, एच जो एच नेगेटिव है, हालांकि इसका स्ट्रक्चर कुछ इस तरह का होता है, ठीक है, लेकिन इसमें जो ये एच है एक, ये बेसिकली पूरा का पूरा ऐसा रिलीज हो जाता है, एच नेगेटिव की तरह डोनेट हो जाता है। तो इसमें एच नेगेटिव जब इस पर अटैक करता है ये पूरा निकल जाता है एन टू गैस और इधर एच रह जाता है, इसका मतलब ये वाला मेरा प्रोडक्ट बन जाता है। तो इसमें आंसर जो होगा वो ए है, ठीक है, इस एच थ्री पी ओ टू सिर्फ और सिर्फ इसी वजह से, और कुछ रीजन नहीं है। ओके गाइस, सो समझ में आया आपको। सो जो बाकी के क्वेश्चन है गाइस नेक्स्ट पार्ट में करेंगे, राइट गाइस। सो इसको आप रिवाइज करिएगा, पढ़िएगा, देखिएगा, कोई इश्यू हो तो मुझे बताइएगा, right. So guys thank you for watching, like share subscribe, bye.